प्रधान मंत्री निरिंद्र मोधी की तपिस्तली गरूर चटी जल्द ही केदानाध धाम से जुर जाएगी पुननिर्मार कारियों के तहट धाम में मंदाकिनी नदी पर 60 मीटर स्पान पुल के दोनों एमबेट्मेंट का निर्मार इस सिसंबर तक पूरा करिद मार्च 2021 तक पुल से आवाजाही शुरू हो जाएगी 16 और 17 जून 2013 की आपडा में केदानाध में भारी तबाई हुई थी मंदाकिनी के सैलाब में गरूर चटी को केदारपुरी से जोडने वाला पुल भेगया था रामबाडा के ध्वस्त होने और पैदल मार्ग भी तबाह होने से गरूर चटी का दो तरफ संपर्क तूट गया तबसे ही अच्छेतर वीरान है भूवैग्यानिकों ने सर्वेक्षन के बाद अक्टूबर 2017 में मंदाकिनी नदी के दूसरे छोड़ से गरूर चटी तक लगबग साड़े तीन किलो मीटर लंबा नया पैदल मार्ग बनाया गया मार्कों के दाना से जोडने के लिए जून 2018 में साट मीटर स्पान पूल का निर्मार शुरू किया गया चार करोड की लागत से बन रहे पूल का एंबेटमेंट तयार हो गया है जबकि दूसरे का कारे जोरो पर चल रहा है दिसंबर तक पूल के एंबेटमेंट बहुत साइट बॉल का निर्मार पूरा करने का लक्ष रखा गया है अगर आप में फेस्टूप पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्टूप पेज को लाइक करें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले उत्राखन की तमाम छोटी बड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ